दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में उत्तर प्रदेश NMMS exam 2024 result के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारे नंबर अच्छे हैं, आंसर की मिलाने पर नब्बे, अट्ठानबे और एक सौ पंद्रह नंबर आ रहे हैं, बट हमारा लिस्ट में नाम नहीं आया है। तो इसका क्या रीज़न हो सकता है और किस कारण से आपका जो रिज़ल्ट है वो रुका हुआ है, आप पास हैं या फेल हैं या आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, आप अपने नाम को अपने लिस्ट में कैसे देखेंगे और लिस्ट कहाँ से डाउनलोड होगी, तो इन सभी सवालों के जवाब आपके इस वीडियो में मिलेंगे। तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। एक बार अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो प्यारे बच्चों, आप सभी को बता दें कि लिस्ट में नाम जो है आपका क्यों नहीं आया है, क्या रीज़न है कि आपका जो है सिलेक्शन नहीं हुआ है, आप पास हैं फिर भी आप सिलेक्ट क्यों नहीं हुए, इसके कुछ महत्वपूर्ण रीज़न आपको समझने चाहिए। पहला पॉइंट हमने लिखा है कि पास तो हैं लेकिन कट ऑफ से बाहर हैं। इसका मतलब यह है कि अगर आप जनरल या ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो बहत्तर नंबर पर आप पास माने जाते हैं। एससी और एसटी हैं तो आपको जो है अट्ठावन नंबर प्राप्त करने पर पास माना जाएगा, लेकिन आप कट ऑफ से बाहर हो सकते हैं। इसका कारण ये है कि मान लीजिए आपके ज़िले में जो है सात सौ बच्चे पास हुए और आपके ज़िले में मात्र सीट कितनी है, तीन सौ हैं, तो तीन सौ सबसे ऊपर क्वालिटी जो बच्चे हैं उनका जो है सिलेक्शन हो जाएगा और तीन सौ से बाद में जो शेष बचे चार सौ उनका सिलेक्शन नहीं होगा। तो इस प्रकार से मान लीजिए कि आपके नंबर बहत्तर हैं और अस्सी नंबर वाले बच्चा का सिलेक्शन हुआ, अस्सी नंबर तक के बच्चों का सिलेक्शन हुआ और तीन सौ पूरे हो गए, तो इस रीज़न से भी आपका जो है सिलेक्शन नहीं होगा, लिस्ट में नाम नहीं आएगा। तो ये आपका एक महत्वपूर्ण रीज़न हो जाता है। और दूसरी बात ये है कि आप फेल हो जाते हैं। जब फेल होने का मतलब ये है कि अगर आपके जो है जनरल या ओबीसी कैटेगरी से आप आते हैं तो अगर आपके नंबर बहत्तर से कम आते हैं तो आप फेल माने जाएंगे और आपका कट ऑफ में नाम नहीं आएगा। एससी और एसटी कैटेगरी से अगर आप हैं तो अगर आपके अट्ठावन नंबर से कम हैं तो आप फेल माने जाएंगे और आपका कट ऑफ में या लिस्ट में आपका नाम नहीं आने वाला है। इसके बाद तीसरा कारण ये हो सकता है कि आपने जब एप्लीकेशन फॉर्म भरवाया था उस समय कुछ गलतियां की होंगी, तो उन गलतियों के कारण भी आपका जो है कट ऑफ में नाम नहीं आएगा और आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो सकता है। इसके अलावा चौथा हमने पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि यदि आप किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय में पढ़ते हैं और आपने फॉर्म भरा है तो भी आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाता है, आपको सेलेक्ट नहीं किया जाता है।
तो अगर आप किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय में पढ़ रहे हैं तो आपका जो है लिस्ट में नाम नहीं आया होगा, ये कारण हो सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत फैक्ट जो है, जो आप परीक्षा के टाइम में परीक्षा में ओ एम आर शीट भरते हुए कोई गलती करते हैं या उसमें मिसमैच डाटा हो जाता है, इस वजह से भी रिजेक्ट हो जाता है फॉर्म। तो ये सब चीज़ें जो है आपको कैसे जानकारी होगी कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, आप पास हुए हैं या फेल हुए हैं, तो इसकी लिस्ट आपकी कहाँ से मिलेगी, आइए इसकी बात करते हैं। तो इसके लिए भी आपको आना होगा उत्तर प्रदेश एन एम एस एग्ज़ाम की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आप लोग क्रोम ब्राउज़र से जिस प्रकार से पीडीएफ डाउनलोड करे थे उसी प्रकार से आपको आना है फिर से क्रोम पर और सर्च करना है entdata dot C O dot in और आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको उसी प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा और रिजल्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से लिस्ट दिखाई देंगी। और ये लिस्ट बच्चों जो अभी हम डाउनलोड किए हैं और दिखाई जा रही हैं, ये जो लिस्ट है वो सभी सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की दी गई हैं, यानी ज़िले में जितने बच्चे पास हुए हैं जिनको स्कॉलरशिप दी जाएगी उन बच्चों की लिस्ट जारी करी गई है। पिछले साल जो है तीन चार दिनों के बाद जो बच्चे पास नहीं हुए थे उनकी लिस्ट जारी करी गई थी। तो सेम उसी प्रकार से अब की बार भी चार से पाँच दिनों के अंदर लिस्ट अपडेट हो जानी चाहिए। तो आप सभी लोग इसी वेबसाइट पर विजिट करते रहें और जैसे ही आपको यहाँ पर जो है दिखाई दे जाएगा click here for T R, तो उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो पुनः आपको पचहत्तर ज़िलों के नाम दिखाई दिए जाएंगे। तो उनमें अपना जो है ज़िले को ढूंढ करके उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका पूरा एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी, जिसमें सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के जिस प्रकार से आपका बायोडाटा फिल होकर आया था सेम उसी प्रकार से आपका बायोडाटा फिल होकर आएगा और उसमें आपका जो है पूरा डिटेल्स लिखा होगा रिमार्क में कि आप जो है पास हैं, फेल हैं या फिर आप कट ऑफ से बाहर हैं या आपका रिजेक्ट हुआ है, तो पूरी जानकारी आपको उसमें मिल जाएगी। तो आप सभी लोग जो है इस वेबसाइट पर आते रहेंगे और जैसे ही लिस्ट अपडेट होती है तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें। अगर जो भी छात्र सेलेक्ट हुए हैं तो आप सभी लोग अपना पचास सेकेंड या चालीस सेकेंड का वीडियो बना करके हमारे पास सेंड कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन या क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।